तो आज जब बी सेल और टी सेल और इनके रिसेप्टर्स के बारे में पढ़ींगे नेट में ज्यादा वीडियो अवेलिबल नहीं है इस टॉपिक पर इसलिए मैंने इस टॉपिक को चूज किया है लिमफोसाइड इस वह बन में बनती है लेकिन कहाँ पाई जाती है बीडम और लिमफोसाइड आन इस ब्सक इसके बार यह बहुत ही में टाइप होती है इंम्यून सेल्स ही के तो इम्यून सिस्टम का बहुत ही इंपोर्टिंट अपार्ट है रहा लिफोसाइट इसे जिसमें बी सेल और एक चीजिए बना यह बनाती है बहुत सारी चोटेएटी चीजों से आपस में मिलके बनता है तो ऐसे जो इम्यून सैल्स जो होती है जो लिंफोसाइट साइटाइस यह सभी आपस में मिलके एक कॉंफेक्स नैटोक बनाते हैं जिससे की इम्यून सिस्टम बिड़ होता है एक पाथोजन या फिर एंटिजन के यह जब बाडी में एंटर होता है तो हमारी जो ती सेल्स होती है सबसे पहले वह एक्टिव होती है ती सेल्स यह एक्टिव होती है यह अकेले टी सेल्स कितनों को एक्टिव कर देता है पूरे इम्यून सिस्टम को एक्टिव करता है ठीक है यह एक्टिव करता है को यह एक्टिब करता है वी इसल को यह करता है नाच्रोल खिलर सेल को को करता है जो की प्रोड्यूस करता है एक अपर डी सैथ ठीक है इतने चीज़ों को यह अकेले T-cell जो है वो एक्टिव करका फिर यहां पर जो यह B-cells है B-cells antibody का production करती है यह antibody की factory ठीकिए तो B-cells plasma cell में ठेले convert होती है और plasma cell में convert होने के बाद antibody का production करती है antibody है यह हमारे complement system को जो है तो इस तरीके से जो यह complex immune system है वो वर्क करता है lymphocytes जो है वो टू टाइप्स के होते हैं फॉस्ट जो है वो वी लिम्फोसाइट सेल कि जिसे हम B-cells के नाम से जानते हैं ठीकिए और सेकेंड है पी लिम्फोसाइट सेल ती लिम्फोसाइट सेल के नाम से जानते हैं जो यह दोनों लिम्फोसाइट सेल है यह और जोनेट होती है कहां पर बोन मैरों में ठीक है बोन मैरों में यह दोनों ही सेल जो है वो और जिनेट हो लेकिन डिफ्रेंस कहां आता है जो हमारी यह बी सेल है वो डैबलब्मेंट और मिचुरिशन दोनों ही बोन मैरों में होता है लेकिन जब हम ती सेल की बात करते हैं तो यह है यह और जिनेट जरूर बोन मैरों में होत कि लिए बबम्म्न सार्प एक नंहीं नों दिफरेंट क्लिए जो वहाइं जो बात कहते है बात कहि kardeş होता है जो स्रक्टुर होता है इनकी दुग सेली को सेल पर इसेलТiving इजो परिदव यह लिंफोसाइड्स क्या होते हैं यह कितने थाइप के होते हैं और इनके सेल पर जो रिशेप्टर प्रिजर्ट होता है तो इसको हम क्या प्रॉनाउंस करते हैं जो इनका function कैसे बोन मैलों से लेकर एंटीबोडी के प्रॉडशन करते हैं कैसे करते हैं इसको हम देखते हैं लिंफोसाइड्स एंड रियर function तो अभी हम यहां पर overall structure देख रहे हैं कि start कहां से होता है और इंड कहां पर होता है कि कैसे बोन मैलों से लेकर एंटीबोडी के production तक इनकी journey कैसी होती है लिंफोसाइड सेल्स की ठीके इसके बाद हम अलग से separate B-cells और B-cells को पढ़ेंगे ठीके इसके details को पढ़ेंगे तो यहां पर हम जैसे की गाईग्राप में देख रहे हैं यह बोन मैलों है ठीके जो लं हिल्फोसाइड स्हेड थी जड़ोसाइड सेल्स बोन मैलों में स्टेंब जान रिफोसाइड सेलने सेल इनका production। है ठीके तो यह ग्याद सेलने सेल्स के बताया थी किने जो बाद सेल ही होता है बोन मैलों में है उलेकि ऑपन होती है। गद्धेना से इड्ःत gi 약 116 सेल-2, 2 यह अनादर तू टाइप की सेल में डिफ्रेंशेट होती है जब इनका इंटरक्शन किसी एंटिजम से होता है तो और इनके जो भी सेल है इनके सर्फेस पे धे सारे रिसेप्टर प्रेजेंट होती है यह एंटिबॉडी ही होते हैं इस सब अलग सा भी पढ़ी है तो जैसे कि जो पी सेल है वो अनादर तू टाइप के सेल में डिफ्रेंशेट होती है पहला जो है मैमरी सेल और दूसरा है प्लासमा सेल मैम्री सेल जो कि एंटिबॉडी को बनने के बाद उसको स्टोर करके रखती है फ्यूटर में इस्तिमाल होने के एली है ठीक है इसलिए इसको हम मैम को बता रही है जैसे कि आपने चैनल का इसके सर्फेस पर वाग्वाडी को रिमूब करके जो बचता है वहां प्लाजमा शालरे Cheerio जो यह एंटी और डिलीस करती है तो अपर के लिंग हम एन जो ब्लाजमा सेल तो वहां से एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है और एंटीजन के साथ इंटरेक्ट करता है जो पॉटीस होती है बिल्कुल स्पेसिफिक होती है अनिजन के लिए स्पेसिक इंटेशा प्रोडक्शन होती है होने के लिए सबसे पहले है कि कुछ आंटिजन का प्रवेश हो जैसे ही कोई आंटिजन या पाफिजन जैसे एंटर करते हैं तो इनको सिगनल मिलता है सेल मैक्रोफेज होता है जो निकलते हैं इनकी सेल की सब्सक्रा करते हैं तो प्रवेश पर जो आगे की प्रॉसेस को चलते ही तो जो T-cells होती है यह चार टाइप की cells में डिफेंशेट होती है ठीके पहला T-Helper cell जिसके बारे हम सब जानते ही कि जो T-Helper cell होती है यह बहुत ही में important role play करती है B-cell के activation के एगें दूसरा है Cytotoxic T-cell ठीके यहीं सेल वायरस और अनदर इसक्षिन को रिकर्नाइज करती है तो इसके सेल के सफिस पर मॉलीक्यूल प्रेजन होता है उसके बाद आती है इस इस प्रेसर T-cell इस इस इम्म्यून रिस्पॉंस को रेगुलेट करती है जब अन्टिजन प्रेजन नहीं होता है तब यह सिस्टम को टर्न ओफ करके रखती है क्योंकि स्टार्ट करने वाली तो बहुत सी चीज़ें है लेकिन अगर एंटिजन नहीं है बाडी में तो इसको टर्न ओफ करने के लिए जो रिक्वायर होता है वह सुप्रेसर T-cell तीडी सेल्स होती है वह है इस साइप की चीज़ों को कंट्रोल है यह ली काम है रहे लाखन उरा ऄंटिजन्स को रिकाइजकर नाईस पर अथा साथचा अध्य बाड़ यह», इंस तरीके जो हूटे है 1-2 अधनि लिक नाइस प्लस एंटिजन इसका क्या मतलब है कि जो दीसल होती है सबसे पहले वह न बते हैं कि यह कुई अ टॉप सिक मेटीरियल है या नहीं तो वह जो बीषान क्या होता है कि यह करती हैं कि जो एन्टिजन आती है उनके साथ करती है कि बहुत करते हैं कि वो दिवाइड हो ठीके प्लादमा सेल मे और एंटी बॉड़्ी में इस ती की सेल के द्वारा ही पॉसिबल नहीं पाता है करने काम कर दी हैं तो जो हैं माल लीजे कि यहां पर कोई एंटिजन है जिसके यह रिसाटर ने जो है वह रिकर नाइस किया इस एंटिजन को तो अब क्या करेगा कि यह सेल का रिसाटर है वह इंटोसाइटोसिस के द्वारा इस एंटिजन को जो है वह इंगल्फ करने के बाद इनका जो है वह दाइजसर हो जाएगा छोटे-छोटे स्मॉल फ्रेंगमिन्स को जो इस को एक बाहर की तरफ निकाला जाएगा जाएगा तो बाहर निकाले के लिए भी यह फ्रेंग्मिन्स को जो यह पर है पर अब यह सिचोएशन है इसके लिए तो अब इनके बाइंड होने के बाद क्या होता है कि जो आके इस वी सेल्स के साथ बाइंड होती है वो यहां पर दोनों रिसेप्टर के द्वारा बाइंड हो चुके हैं तो अब इनके बाइंड होें के बाद क्या होता है कि यो जो वी सेल्सेल्स वान्वा कुन सिक्रीट करता है यह लिंफो काइंड का कि यहां पर होती है और यह चेक करती है कि हमारा जो यह complex बना है वो सही तरीके से प्रॉपरली बना है या नहीं ठीक है तो यह जो CD4 है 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 यह चेक करता है मेट शुर करता है कि यह complex बना है या नहीं ठीक है उसके बाद यहां पर सीक्रेशन होने के बाद यहां पे जो करता है कि इनके सब्सक्राइब करता है जो अभी तख यह जो रिसेप्टर है वह बीसेल रिसेप्टर के नाम सही जान रहें एक मांटॉस दिबाद क्या होगा कि यह इस रिसेप्टर को रिलीज करेंगी थी जा अब यह जो खारि है यह अब सीच कर जाएंगे सौलीबल कोटीन के जिसे हम आप जी बोली खीकर अभी तक जो यह सब्दम कहलाते थे आप वो शॉलिबल को पोटीन या लाएंगे जो आप जिन से इंटराक्ट करें उसको डिस्ट्रॉस करती है वहें तो इस चरीके से जो एंठीबड़ी का पूरा प्रोसीजर होता है कि कैसे अग Gcels से ऑंग प्रॉड़ोड़ होता है तो कि vap कर लेते हम उति टीज हैं यह तो यह उसके इसऽरप कर वादि भी ऐसे हम बोलेंगे तो और इस पर्मेंद फडेंज देख लेते हैं जो साथ वह यह है कि Gcels तो जो जो एंटिजन के बाद जो उसके स्मॉल फ्रेग्मेंट जब आते हैं तब टी सेल्स है वह एक्टिव होती है और अपना रिस्पॉंस जो है वह शो करती है जो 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 होती है उसको डाइजस करके और उसके सब्सक्राइब करती है और उसके सेल्स के बाद जो प्रेज़न अपना दिखाती है जो होती है उसको डाइजस करके और उसके सेल्स के सर्फेस पर जो एमेसी मॉलिक्यूल होता है उसको क्यारी करता है तब जो टी सेल्स का जो रिसेप्टर है उसको रिकरग्नाइज करके उसके साथ बाइंट होता है ठीके बाद फॉर्थ पॉइंट है जो टी सेल्स होती है व हम लिस्मिन रोगोंाटबूर्टिज लिवर्म एन लिसमिन 2 आपने धुए में अर्वा इन फर्षाविज गामा ठेल फर्षाटा इन्याइब लिस्मिन अन्यास मंदी नियल्द ऌने ओब्ड़ेंग कि सयंकिते चसे पितलि के किया तो आपका एक साथ प्रेजंट फोलों आपका से देखे केसे करक्ते हैं यहाँ पर कबेग बैएर एक्ककाण निएकों कि देखे एगी जुब मैं पे इसकंटा में है साथ साथ यहां पर एक और रिसेप्टर प्रेजंग होते हैं जिसे cd4 या cd8 तो यह क्या है यह बहुत ही important role play करता है यह जो टी लिंफोसाइट या फिप हाइमोसाइट या T-cells के बोलेंगे इनके पास दोनों रिसेप्टर प्रेजंग होते हैं cd8 प्लस भी और cd4 प्लस भी प्रेजंग होते हैं अब यह जो cd8 होती है इसे इसे जो cytotoxic T-cell बनता है ठीक है cytotoxic T-cell बनता है ठीक है और cd4 से helper T-cell helper T-cell का formation होता है ठीक है जो antigen presenting cell की surface पे mhc mhc molecule होता है 1 और 2 ठीक है तो यह जो cd8 और cd4 है यह mhc molecule के साथ जो है वह bind होता है ठीक है लेकिन कुछ mhc 1 के साथ bind होता है तो कुछ mhc 2 के साथ bind होता है यह specific होता है ठीक है जो antigen presenting cell है यह स्टुमरेट करता है कि अब जो T-cell है या तो cd8 में cytotoxic T-cell को बना या फिर cd4 जो helper T-cell है उसमें change हो ठीक है तो आप हम इसका mode of action देख लेते हैं कैसे antigen से interact करता है T-cell और इसमें antigen presenting cell mhc और cd4 इस सब का जो function है वो क्या है सब्सक्राइब को देख रहे हैं कि इनका जो activation होता है immature T-cell से mature T-cell का formation कैसे होता है तो सबसे पहले में डाग्राम में क्या क्या है यह जो हमारा portion है यह हमारा antigen presenting cell ठीक है यह वो सेल्स है जहां antigen present है इस ठीक है और इसको macro face के द्वारा इसे इंजल्स कर लिया गया है ठीक है और फिर इसको small fragments में इसको तोल लिया गया है जो antigen presenting cell है वो T-type ही हो सकती है तो यहां पर वो antigen है जिससे हमें digest करना है यह हमारा T-cell receptor immature T-cell है ठीक है यह हमारा receptor T-cell receptor यह वो पार्ट है जिसकी वजह से T-cell जो है CD4 type का बनता है ठीक है इसका function हमने पहले भी बताया है कि जब MHC और receptor की बीच में जो complex बनता है और इनका जो interaction होता है वो correctly हुआ है यह CD4 आकर यहां पर check करता है ठीक है इसके correction के बाद ही यहां पर secretion होता है interleukin का और इससे mature T-cell का formation होता है ठीक है तो सबसे पहले हम देख रहते हैं कि हमारा antigen presenting cell है इसको कहीं पर antigen मिला ठीक है इसको इसको इंगल्फ कर लिया गया फिर इसको hydrolyze enzyme के दौरा इसका digestion हुआ digestion होने के बाद इसके cell के जो surface पर MHC molecule present है antigen है इसको carry करेगा और जो T-cell है इसके surface पर भी a receptor present होता है उसके साथ वो complex बनाएगा ठीक है तो यहां पर T-cell का receptor है इस foreign particle को recognize करता है रिकरगनाइज करने के बाद यहां पर यह bond का formation होता है ठीक है उसके बाद यहां पर जो CD4 plus है वो यहां पर receptor से आके bind होता है और इस interaction को TCR plus Mhc का जो complex बनता है इसको check करने के लिए CD4 यहां पर bind होता है और फिर यह जो सारी डिनाक्शन पर इसको perfect करता है ठीक है यह complex बने के बाद यहां पर यहां पर interleukin का जो है वो secretion होता है interleukin के secretion के बाद यहां पर T cell जो है वो self active हो जाता है ठीक है यहां पर हम T cell का second type देख रहे है CD8 type जो की है cytotoxic T cell का type इसके पहले हमने CD4 plus देखा था CD4 type देखा था helper T cell ठीक है और यह हम cytotoxic T cell के activation को देख रहे हैं ठीक है same procedure है सिर्फ यहां पर difference है MHC molecule का और यहां पर CD4 और CD8 का ठीक है तो same method is immature T cell है ठीक है और इसका यह receptor है T cell receptor antigen presenting cell ठीक है तो same procedure ही होगा कि antigen presenting cell के पास कोई antigen आया होगा इंगल्स करके उसको करके और MHC1 molecule उसको जो की cell के surface पर प्रजेक्ट होता है as a receptor उसको load करके T cell उसको recognize करेगा कि cell में कोई foreign particle जो है वो enter हो चुका है ठीक है तो यह जो इस इस इंटरक्शन से बाइं होगा और इस जो complex है उसको correct करेगा ठीक होने के बाद यहां पर secretion होता है इंटर्यूकिन का इंटर्यूकिन के secretion के बाद जो immature T cell है वो mature T cell में जो है वो activate हो जाता है और इसे हम PC cell या कहां से कहां से शुरू होता है फिर antibody का production कैसे होता है P cell और T cell का activation कैसे होता है बहुत easy way में समझ में आ गया होगा वीडियो से related कोई question हो तो नीचे comment करके बताएगा वीडियो helpful लगे तो like जरूर करेगा चैनल पर नहीं है तो subscribe करेगा thank you so much for watching